Good morning dear students. Welcome back again to your online class. Students, as you know, from next Monday onwards your unit test first going to be start. So it is the time uh, for revision. Today we will do uh, revision of class 5 Hindi second lesson 2. Let us start our revision. तो बच्चों लेसन टू में चुनमुन और चिड़िया के बच्चे की कहानी दी हुई है। इस कहानी के बारे में हमने आपको पहले भी बताया था, समझाया था कि बच्चों की जो मन की स्वाभाविक कल्पनाएँ हैं, बच्चा जो सोचता है, उसका एक अलग से प्रेम होता है जीव जंतु के प्रति, चाहे वो कुत्ते बिल्ली के प्रति हो या पशु पक्षियों के प्रति हो, किसी और भी पक्षी के प्रति भी, तोते के प्रति, किसी के प्रति भी हो सकता है। तो उसकी जो मन में के भाव होते हैं, प्रेम होता है जानवरों के प्रति, उसका ही एक यहाँ पर चित्रण करते हुए ये कहा, ये एक कहानी है। तो इसमें एक चुनमुन नाम का बच्चा है, उसके घर में चिड़िया घोंसला बनाती है और जब घोंसला बनाती है चिड़िया वहाँ पर तो वो उचक उचक कर उसमें देखता रहता है कि चिड़िया क्या कर रही है, घोंसले में कितनी प्रोग्रेस हुई है। वो कभी कभी अपनी मम्मी के पास जाकर पूछता है, मम्मी चिड़िया ने घोंसला कैसे बनाया, इसमें कब बच्चे आएँगे, अंडे कब आएँगे, इसमें से बच्चे कब निकलेंगे। एक एक बात वो बारीकी से पूछता। मम्मी को समय होता तो मम्मी बता देती और मम्मी को अगर समय नहीं होता तो मम्मी उस गाल पे हल्की सी चपत लगाकर उसको भेज देती। इस प्रकार से एक दिन चिड़िया ने अंडे दिए और उसमें से बच्चे भी निकल आए अंडों में से। उसको बहुत ज़्यादा खुशी हुई। फिर एक दिन उसकी मम्मी कहीं काम से बाहर गई, वो चुनमुन घर पर अकेला था और चिड़िया का बच्चा किसी तरह से घोंसले से निकल कर नीचे आँगन में गिर गया। और उस दिन चुनमुन इतना परेशान हुआ कि वो उसकी, उसको देखता ही रहा, क्योंकि ये कौवा वहाँ पर आकर उसको हड़पने की फिराक में था। चुनमुन उसको, उसके पास उसकी रक्षा के लिए उसके आसपास ही रहा। और जब शाम को उसकी मम्मी आई तब उसने अपनी मम्मी को सारा हाल बताया। उसकी मम्मी को पहले तो धोखा हुआ इस बात का कि शायद इसने कुछ छेड़छाड़ की होगी, लेकिन जब सारी बात उन्हें पता चली तो उन्होंने चुनमुन को पुचकार कर गले से लगा लिया और उससे कहा कि मैं तो तुझे कुछ और समझ रही थी, पर तू तो मेरा बहुत अच्छा बच्चा है, मैं तो तुझे यूँ ही तुझे, तुझ पर यूँ ही बिगड़ रही थी। तो इस प्रकार से ये कहानी आपने पढ़ी, पहले भी पढ़ी, दोबारा से इसको आपने रिवाइज़ कर लिया। अब देखेंगे इसके शब्दार्थ। शब्दार्थ में देखेंगे सबसे पहले सैर करना, घूमना, खोखल, भीतर से खाली, पोपला सॉरी पोला, जचना, पसंद आना, दफ़ा, बार, प्रोग्रेस, प्रगति, फुर्सत, खाली समय, चपत, थप्पड़, शान, श्रेष्ठता, अकड़, ढिठाई, उत्सुकता, जिज्ञासा, गौर से, ध्यान से, नायाब, अनोखा, काफूर, गायब, अनिष्ट, अशुभ, पाजी, दुष्ट, सख्त, कठोर और आहिस्ता का मीनिंग है धीरे।
अब नेक्स्ट पेज पर देखेंगे। नेक्स्ट पेज पर है सबसे पहले क्वेश्चन आंसर है। क्वेश्चन आंसर आप कर चुके हैं, उसके बाद लेकिन मैं दोबारा से एक बार रिवीजन आपको करा रही हूँ। चुनमुन क्यों खुश हुआ? घर के आँगन में चिड़िया का घोंसला देखकर चुनमुन बहुत खुश हुआ। चिड़िया ने घोंसला कैसे बनाया? चिड़िया ने घास, फूस, तिनकों तथा सुतली से घोंसला बनाया। चुनमुन मम्मी से क्या क्या सवाल पूछता है? चुनमुन मम्मी से पूछता है कि चिड़िया के घोंसले में अंडे कब आएँगे? स्कूल जाते समय चुनमुन चिड़िया के बच्चे के साथ क्या करता था? स्कूल जाते समय चुनमुन चिड़िया के बच्चों को टाटा करता था। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, चिड़िया का बच्चा क्यों डरा हुआ था? चिड़िया का बच्चा इसलिए डरा हुआ था क्योंकि एक कौवा उसे खाना चाहता था। ये आपने अभी इसमें कहानी में भी पढ़ा है। नेक्स्ट, घटनाक्रम के अनुसार वाक्यों के क्रम सही करके लिखिए। इसमें सबसे पहले है चुनमुन को मानो दिन भर का काम मिल गया था। सेकंड नंबर पर है इसमें जा भाग, तुझे कोई और काम ही नहीं है। फ़र्स्ट नंबर पर फ़र्स्ट है और सेकंड थर्ड वाला इसमें सेकंड नंबर पर है। उसके बाद है सुबह उठते ही उसका पहला काम यही होता था। नेक्स्ट है इसमें कहीं चील तो झपट्टा मारकर नहीं ले गई या बिल्ली। और लास्ट है इसमें सुनते ही एक क्षण मम्मी, एक क्षण में मम्मी का गुस्सा काफुर हो गया। तो ये इसका सीक्वेंस है, इसको एक बार और देख लीजिए। ये इसका सीक्वेंस है, देखिए। First, then fourth, second, fifth and third. उसके बाद एक्सरसाइज ग, किसने किससे कहा? कब आएँगे चिड़िया के बच्चे? ये चुनमुन ने मम्मी से कहा था। जा बाघ, तुझे कोई और काम नहीं है, ये मम्मी ने चुनमुन से कहा था। थर्ड, अगर रुई भिगोकर चिड़िया के मुँह में पानी डालो तो वह पी लेगी, यह कहा था दीनू ने। दीनू चुनमुन के दोस्त ने कहा था। क्या हुआ चिड़िया के बच्चे को? मम्मी ने चुनमुन से कहा था। मैं तो यूँ ही तुझ पर बिगड़ रही थी, ये भी मम्मी ने चुनमुन से कहा था। उसके बाद एक्सरसाइज है व्याकरण बोध की, क, जोड़कर नए शब्द बनाइए। उपचार, प्रचार, विचार, संचार और आचार शब्द आपने पहले भी बनाए थे, एक बार से इसको फिर से पढ़ रहे हैं। पन प्रत्यय जोड़कर शब्द बनाने हैं। देखिए शब्द बने हैं इसमें बचपन, खालीपन, अपनापन, अंधापन और सोनापन। नेक्स्ट एक्सरसाइज में विलोम शब्द लिखे हैं। कौन कौन से विलोम शब्द? खुश, दुखी, आसमान। आसमान का पताल भी हो सकता है और धरती भी। हल्का, भारी, छोटा, बड़ा, नीचे, ऊपर।
चिड़िया के बच्चे को क्या कहते हैं? चिड़िया के बच्चे को हम चूज़े कहते हैं। नेक्स्ट पेज पर देखेंगे, कोयल हमें क्यों प्रिय लगती है? क्योंकि कोयल मधुर गीत गाती है। सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। प्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक का नाम बताइए, सलीम अली। तो ये सब आप पहले भी कर चुके हैं, एक बार फिर से आपका चैप्टर का रिवीजन हो गया है। नेक्स्ट है, खेल खेल में कौन कहाँ रहता है? घड़ियाल पानी में रहता है। सांप बिल में रहता है और सांप के घर को हम बाम्बी भी बोलते हैं। चिड़िया घोंसले में रहती है और मधुमक्खी छत्ते में रहती है। तो इस प्रकार से आपने मैचिंग भी पहले की है, इसको एक बार आप फिर से देख रहे हैं। अब देखते हैं आपका होमवर्क, आपको होमवर्क में क्या करना है। तो बच्चों, आज आपको होमवर्क में पेज नंबर एटीन की एक्सरसाइज ग, ध्यान से सुनेंगे, पेज नंबर एटीन की एक्सरसाइज ग और पेज नंबर नाइनटीन की व्याकरण बोध की एक्सरसाइज क, ख और ग, ये आपको होमवर्क में करनी है। एक बार और बोल रही हूँ, सुन लीजिए ध्यान से। पेज नंबर एटीन एक्सरसाइज ग किसने किससे कहा, और पेज नंबर नाइनटीन व्याकरण बोध की एक्सरसाइज जोड़कर नए शब्द बनाइए, एक्सरसाइज ख पन प्रत्यय जोड़कर शब्द लिखिए और एक्सरसाइज ग विलोम शब्द लिखिए। ये आपका आज का होमवर्क है, ये आप कॉपी में करेंगे, इससे आपका चैप्टर की एक्सरसाइज का रिवीजन हो जाएगा और क्वेश्चन आंसर आप याद कर लेंगे। तो बच्चों नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू.